फ्लोरेंस नाइटिंगल जिन्हें मौडर्न नर्सिंग का जनक माना जाता है जिनका जन्म 12 मई 1820 को फ्लोरेंस ग्रेंडची और टुसकेनी में हुआ था फ्लोरेंस नाइटिंगल के जन्म दिन को ही पूरा विश्व इंटरनेशनल नर्स डे के रूप में मनाता है यानि कि हर वर्स 12 मई को पूरे विश्व में इंटरनेशनल नर्स डे मनाया जाता है नर्स यानि कि एक ऐसा व्यक्ति जो बिमार या घायल व्यक्ति की देख भाल या केर करने के लिए ट्रेंड होती है मरिजों को अच्छी तरह से त्यार करने और उन्हें फिट और स्वस्थ रखने के लिए नर्स डॉक्टरों और अन्य हेल्थ केर वर्कर के साथ भी काम करती है पहले हम फ्लोरेंस नाइटिंगल के बारे में जानते हैं फिर हम नर्स के महत्तों को समझेंगे फ्लोरेंस नाइटिंगल का जन्म 12 माई 1820 को इटली के फ्लोरेंस में एक अमीर और अच्छी तरह से जुड़े ब्रिटिस परिवार में हुआ था 1821 में फ्लोरेंस नाइटिंगले का परिवार इटली से वापस इंगलेंड चले गए फ्लोरेंस नाइटिंगल के पिता विलियमस नाइटिंगल और माता फ्रांसेस नाइटिंगल थी फ्लोरेंस इटली के एक जगह का नाम था तो Florence Nightingale का नाम उनके जन्म इस्थान पर ही उनके मातापिता द्वारा रखा गया था Florence Nightingale की एक बड़ी बहन भी थी, Francis Porthenope, इनका भी नाम इनके जन्म इस्थान पर ही रखा गया था Florence Nightingale की पढ़ाई की बात करे तो इतिहास, गड़ीत, लिटरेचर और फिलोसफी के ज्यान के साथ-साथ French, German, Italian, Greek और Latin भी उन्होंने बचपन से ही सीख रखा था Florence हमेशा से तमाम तरह की जानकारियों को जुटाने में अपना समय वैतित करती थी उसकी बहन का मानना था, Florence को गड़ीत में काफी इंटरेच्ट था जब Florence का परिवार 18-17 में यूरोप घुमने गए तब Florence कई तरह की जानकारियों को इकठा करती थी जैसे कि देश या सहर की कितनी आवादी है, सहर में कितने हॉस्पिटल है, लोगों की सेवा करने वाली कितनी संस्थाएं है इन सब चीजों को वो अपने डायरी में नोट करती थी लेकिन उसकी मा इन सब चीजों को पसंद नहीं करती थी फ्लोरेंस बच्पन से ही लोगों की सेवा करने में दिल्चस्पी रखती थी लेकिन वो एक अमीर परिवार से थी तो उनके माता पिता चाहते थे कि फ्लोरेंस का साधी किसी अमीर लड़के से कर दिया जाए और फ्लोरेंस अपने आगे की जिन्दगी खुसी खुसी बिता है फ्लोरेंस दिखने में काफी सुंदर और पढ़ी लिखी साथी समझदार भी थी और फिर उसके माता पिता के पास काफी दॉलर भी थे तो साधी के लिए रिष्टे आते रहते थे 1837 में जब वो परिवार के साथ हिरोब घुमने निकली तब सफर के अंत में फ्लोरेंस ने यह तह किया कि भगवान ने उसे मानोता की सेवा का आदेज दिया है और इस बात को उसने अपने माता पिता के पास रख कर बोली भगवान ने मुझे अवाज दे कर कहा है कि तुम मेरी सेवा करो लेकिन सेवा किस तरह से करनी है यह भगवान ने नहीं बताया 1844 में फ्लोरेंस ने तै किया कि उसे नर्सिंग प्रोफेशन में जाना है और लोगों की सेवा करनी है जब उसने नर्सिंग प्रोफेशन में जाने को तै किया तब उसके माता-पिता इस बात के खिलाफ हो गए और फ्लोरेंस को उसके माता-पिता नर्सिंग प्रोफेशन में नहीं जाने देना चाहते थे उनिस्वी सताबदी में नर्सिंग प्रोफेशन को काफी नीज समझा जाता था पैसे भी बहुत कम मिलते थे और साथ ही कोई इज़द भी नहीं देते थे अपने मातापिता के मना करने के बावजुद भी फ्लोरेंस, लंदन, रोम और पेरिस के हॉस्पिटलों का दोरा करते रहती थी उनके मातापिता फ्लोरेंस को बहुत समझाने की कोशिस करते थे लेकिन वो अपने ही बात पर अड़ी रहती थी 1849 में साधी के प्रपोजल को फ्लोरेंस ने यह कहकर मना कर दिया कि मेरे किस्मत में तो कुछ और ही लिखा है और साथ ही फ्लोरेंस का मानना था कि साधी करने के बाद वो लोगों की सेवा उस तरह से नहीं कर पाएगी जिस तरह से वो करना चाहती थी सन 1850 में फ्लोरेंस नाइटिंगल के माता पिता को आखिरकार ये एहसास हो ही गया था कि उनकी बेटी अब साधी नहीं करने वाली जिसके बाद उन्होंने फ्लोरेंस को नर्सिंग की ट्रेनिंग के लिए जर्मनी जाने की इजादत दे दी फ्लोरेंस को ये अजादी मिलने से उनकी बेहन फोर्थे नौप को इतना जबरदस्त जटका लगा कि सन 1852 में वो बिमार पड़ गई मजबूरी में फ्लोरेंस को अपनी ट्रेनिंग छोड़कर बहन की सेवा के लिए 1852 में वापस इंगलेंड आना पड़ा जब वो अपनी बेहन की सेवा कर रही थी तब उसे यह एहसास हुआ कि वो अपनी बेहन का ठीक तरह से देख भाल नहीं कर पा रही है इसलिए उसने कई मेडिसिन्स के बुग भी पढ़े और कई जगहों से ट्रेनिंग भी ली 1753 में फ्लोरेंस को लंदन के हाले स्ट्रीट हॉस्पिटल में नर्सिंग की प्रमुक बनने का मौका मिला इस तरह वो एक नर्सिंग प्रोफेशन में चली गई लेकिन फ्लोरेंस नाइटिंगल चर्चा में तब आई जब 1853 में क्रिमिया का युद्ध सुरू हो गया था इस युद्ध में एक तरफ से फ्रांस ब्रिटेन और तुर्क और दूसरी तरफ से रूस अकेला था एक्चुल में इस युद्ध में रूस तुर्क पर अपना अधिकार जमाना चाहता था लेकिन ब्रिटेन का ऐसा मानना था कि इससे उसे नुकसान हो रहा है फ्रांस भी तुर्क पर अपना अधिकार जमाना चाहता था लेकिन वो रूस के खिलाब था इसलिए फ्रांस ब्रिटेन और तुर्क एक साथ आ गए और रूस अकेला तीनों से लड़ रहा था इस युद्ध में ब्रिटेन को काफी नुकसान का सामना करना पड़ा हलाकि युद्ध को रूस ही हा रहा था इस युद्ध में बृत बड़ा जो काराण था वो था एक संक्रामक रोग कोलेरा बीमारी की वज़ा से शैन्कों में बीमारी काफी तैजी से फैलने लगा और मौत का आकड़ा काफी तेज हो गया ब्रिटेन के उस समय के युद्ध मंतरी सीडनी हरबर्ट फ्लोरेंस को काफी अच्छे से जानते थे हरबर्ट ने फ्लोरेंस को 38 नर्सों के साथ तुर्की के इसकूतरी स्थीत मिलिटरी हॉस्पिटल में जाने को कहा ब्रिटेन की इतिहास में ये पहला मौका था जब महिलाओं को सेना में सामिल किया गया था जब फ्लोरेंस तुर्की के बराक हॉस्पिटल में पहुंची तो फ्लोरेंस ने देखा कि हॉस्पिटल काफी गंदा था हॉस्पिटल का बहुत ही बुरा हालात था फ्लोरेंस तुरन थी अपनी सभी नर्सों को काम पर लगा दी पहले हॉस्पिटल को साफ सफाई करवाया गया और खुद फ्लोरेंस और उनके साथी नर्सों ने वार्ड को साफ किया इसके बाद फ्लोरेंस ने सभी सैनिकों के ठीक से खान पान और सलीके के कपड़े पहनने का इंतजाम किया ऐसा पहली बार था कि सैनिकों को इतने सम्मान के साथ रखा जा रहा था लेकिन फिर भी मौत का आकड़ा कम नहीं हो रहा था फ्लोरेंस नाइटिंगल के प्रयास से 1855 की बसंत रितू में ब्रिटिश सरकार ने एक सेनिटरी कमिशन बनाकर इसकूतरी के हॉस्प मेहनती थी और वो दिन भर सैनिकों की सेवा करने में ही समय को वैतित करती थी फ्लोरेंस रात में भी लाल्टेन पकड़कर सैनिकों का हाल चाल पूस्ती थी सैनिकों से बात करती थी और अगर सैनिक सक्षम नहीं है पत्र लिखने के लिए तो सैनिकों के घर वाले को पत्र भ लाकर करती थी तभी अकबार में भी फ्लोरेंस का एक तस्वीर लाटेन के साथ छपा और इस तरह से उनका नाम लेड़ी विद दा लैंप पढ़ गया इसके बाद सैनिकों की मौत का आगड़ा काफी कम हो गया और सैनिक स्वस्त होने लगे फ्लोरेंस नाइटिंगल एक नवाद दिया था और उनसे मुलाकात की थी तब फ्लोरेंस नाइटिंगल ने सैनिकों के बुरी हालात और मौत के आखड़े के बारे में उन्हें बताया था उसके बाद जब जाज कराया गया तो पाया गया कि मौत होने का कारण युद्ध नहीं बलकि बीमारी था गंदग उन्हें मौडर्न नर्सिंग का जनक के रूप में माना जाता है फ्लोरेंस की कोशिसों से ही ब्रिटेन फॉर्ज में मेडिकल सेनिटरी साइंस यानि की सापसफाई के विज्ञान और सांखिकी के विभाग बनाए गए अगले कुछ दसकों में ही नर्स को सम्मान मिलना शुर और नर्सों को सम्मान मिलने लगा हेल्थ केर सिस्टम में आज सापसफाई पर जो इतना जोड़ दिया जाता है वो लेड़ी विद लेम के कारण ही संभव हो पाया था फ्लोरेंस नाइटिंगल के प्रयाश से ही क्रिमियम युद्ध में तेजी से सैनिको के मौत का आकड़ा फ्लोरेंस नाइटिंगल भी तमाम डॉक्टरों की तरह मानने लगी थी कि विमारी इसी सुचमजीव के कारण ही फैलता है अपनी लोग प्रिता का बहुत चोतराई से फायदा उठाकर फ्लोरेंस नाइटिंगल ने सरकारों को लोगों की बहतरी के लिए कदम उठाने पर एक बुक भी लिखी थी जिसका नाम था नोट्स ऑन नर्सिंग एंड नोट्स ऑन हॉस्पिटल उसके अगले साल ही फ्लोरेंस के नाम पर ब्रिटेन में नर्सिंग स्कूल की स्थापना हुई 1906 में फ्लोरेंस नाइटिंगल ने भारत का भी आकड़ा जुटाई और भारत में ब्रिटिस स्थैनिको के हिल्थ को बहतर बनाने का प्रयास की थी उस टाइम हमारे देश में ब्रिटिस सासन मतलब अंग्रेजों का सासन था अब थोड़ा नर्सेस का महत्तो को समझते हैं नर्सेसी एक्चूल में पेसेंट का देख भाल करती है नर्सेस का काम ही है पेसेंट का हर तरह से सेवा करना साथ ही उसके फैमली मेंबर को भी सपोर्ट करती है नर्से सी पेसेंट को assess और observe करके उसके problem के according पेसेंट की सेवा करती है साथ ही doctor के साथ भी corporate करके doctor का भी हर जगा साथ देती है एक line में कहा जाए तो नर्से सी actual में patient और उनके family की हर तरह से देख भाल और सेवा करती है founder of modern nursing Florence Nightingale ने एक line कही थी मैं अपनी सफलता का स्रे इस बात को देती हूँ मैंने कभी कोई बहाना नहीं बनाया अगर इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को subscribe कर लें साथ ही बैल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको न्यू वीडियो का notification मिलता रहें वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें साथ ही कॉमेंट करके सुझाओ दे आपको वीडियो कैसा लगा थाइंक्यू फर वाचिंग आपका हर दिन सुभू